विंटर में हम सब तो घी खाते ही हैं, पर क्या आपको पता है कि अगर हम घी को सही तरीके से खाएं तो इससे हमें you know हज़ारों फ़ायदे हमारे शरीर के लिए मिल सकता है और इससे कई सारी बीमारियां भी हमारी दूर हो सकती है। Hi, my name is SOLANKI and you are watching house of SOLANKI. तो आज के एपिसोड में मैं आपको बताने वाली हूँ कि गाय के घी से आप हज़ारों फ़ायदे किस तरीके से पा सकते हैं और इसके कितने सारे बेनिफिट्स हैं। तो एपिसोड पूरा you know बिना स्किप किए देखना क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर चैनल पर नए हो तो आप चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हो, अगर चाहो तो आप मुझे facebook और instagram में फॉलो कर सकते हो। सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए आज के एपिसोड शुरू करते हैं। घी के बारे में अगर बात करनी है तो आयुर्वेद में जिसको बहुत ज़्यादा महत्व दिया गया है वो है देसी गाय का घी। यानी you know एक होता है कि भैंस के दूध से भी घी बनता है, पर अगर आप आयुर्वेद की मानो तो भैंस के दूध से बना हुआ जो घी होता है वो थोड़ा सा पचने में थोड़ा सा वक्त लगता है। तो जो लोग बहुत ज़्यादा you know body building में हैं, बिल्कुल भारतीय भाषा में अगर कहो तो जो अखाड़े में लड़ते हैं, है ना, जो कुश्ती वगैरह करते हैं, जो डंबल्स उठाते हैं, डंड बैठक लगाते हैं, तो इनके लिए भैंस का घी ठीक है। पर अगर जैसे हम जैसे लोग, हम थोड़ी बहुत एक्सरसाइज घर में करते हैं या जिम जाते हैं या सारे नॉर्मल लोगों के लिए, तो आप गाय का घी ही प्रेफर करना हमेशा, क्योंकि ये you know easily digest हो जाता है और हमारे you know पूरे शरीर में काफ़ी सारा आपको बेनिफिट देता है। घी के बारे में जो मुझे सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात लगती है कि गाय का घी होता है लैक्टोज फ्री, यानी कि जो भी सारे लोग आप दूध से एलर्जेटिक हो, आपको दूध पीते ही गैस एसिडिटी you know पेट में गड़बड़ी ये सब शुरू हो जाता है, तो घी के अंदर वो सारी चीज़ें नहीं होती। दूध के अंदर लैक्टोज होता है पर घी बनने के बाद उसके अंदर वो लैक्टोज नहीं रहता। आप में से जो भी you know आप दूध से एलर्जेटिक हो तो आप घी का सेवन आप फिर भी कर सकते हो। तो चलिए अब इसके कुछ बेनिफिट के बारे में बात कर लेते हैं और कौन-कौन से रोगों में आप इसको इस्तेमाल करोगे, किस-किस तरीके से आप इसको सेवन कर सकते हो, उन सारी चीज़ों के ऊपर थोड़ा बात कर लेते हैं। तो घी से मिलने वाले लाभों में नंबर वन है कि ये हमारे वात दोष को कंट्रोल में रखता है, यानी कि वात पित्त और जो कफ जिसका you know mention Ayurveda में किया गया है, जो कि हमारे शरीर में होता है, सबके शरीर में होता है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि वात दोष को या पित्त दोष को या कफ दोष को बिल्कुल अपने शरीर से हटा दो, क्योंकि इन, इनका रहना भी you know हमारे ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी है, पर इसका you know एक बैलेंस मोड पर रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जिनका भी वात रोग बिगड़ा हुआ है, यानी कि मेरी तरह इंसान, तो जिनको भी you know वात रोग बिगड़ा हुआ है, जिनको भी गैस होता है, जिनको भी सर्वाइकल पेन है, मुझे सर्वाइकल पेन है, और you know जिसको जिनको भी बहुत ज़्यादा चक्कर आते हैं, अगर आपकी बॉडी में ऐसा हो कि अगर आपको बॉडी में कहीं पर भी बिना चोट लगे दर्द होना शुरू हो जाता है, तो उसको आप एज अ you know वात रोग के अंदर उसको कंसिडर करके उसका इलाज कर सकते हो और इसके लिए भी आप घी का सेवन कर सकते हो, बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो चलते हैं सेकेंड पॉइंट की तरफ। घी हमारे आंतों को नमी देता है। आंतों को नमी देना यानी कि क्या, इसके अंदर you know आता है जिनको भी बवासीर है, जिनको भी पाइल्स है, जिनको भी फिशर फिस्ट्यूला you know इस तरीके के सारे कॉन्स्टिपेशन के सारे you know लक्षण आपके शरीर में है, तो आप घी का सेवन कर सकते हो। ये क्या करता है, आपके बॉल मूवमेंट को you know smoother बनाता है। मैं और भी ज़्यादा अगर हिंदी में कहूँ तो जिनके भी you know आपको शौच जाते समय बहुत ज़्यादा you know pressure लगाना पड़ता है, वरना नॉर्मली आपका शौच नहीं हो पाता है। तो उन सारे चीज़ों के लिए ना, क्योंकि अगर आप घी का सेवन करते हो तो ये आपके बॉवल मूवमेंट को बिल्कुल स्मूथ बनाता है, क्योंकि हमारे आंतों में जाकर जो एक you know एक होता है कि बिल्कुल ड्राई हो जाना, जैसे हमारी स्किन बिल्कुल ड्राई हो जाती है, तो अगर हम कोई भी नमी वाली चीज़ें ना खाएँ तो ये हमारे आंतों को भी बहुत ज़्यादा शुष्क इस तरीके का बना देता है। तो घी जाके हमारे बॉवल मूवमेंट के you know आसपास के जो भी you know skin है उसके आसपास एक नमी क्रिएट करता है ताकि हमारा बॉयल मूवमेंट स्मूथली निकल सके। गाइस तो नेक्स्ट पॉइंट ये है कि घी हमारे कोलेस्ट्रॉल को भी बैलेंस करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। ये जो पश्चिमी देशों ने ना हमारे ऊपर उनके रिफाइंड तेल का जो ऐसा तूफान ला के फेंका है और इस तरीके से you know चीज़ों को इस तरीके से घुमा दिया है कि घी खाओगे तो मर जाओगे, घी खाओगे तो हार्ट अटैक हो जाएगा, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा। आप अगर सोचो कि हमारी नानी दादियाँ उस टाइम पर तो इतने सारे तेल, इतने सारे you know refined तेल तो आते ही भी नहीं थे। रिफाइंड तेल तो I guess कि बीस साल पहले भी रिफाइंड तेल नहीं थे। तो उस टाइम पर सारे लोग ऐसे you know कच्ची घानी का सरसों का तेल, नारियल का तेल, घी वगैरह यही सब खाते थे। उनको मैंने अपने फैमिली हिस्ट्री में कभी नहीं सुना कि उतने पीछे के टाइम में कभी भी किसी को भी हार्ट अटैक हुआ है, किसी को भी कोलेस्ट्रॉल हुआ है, तो कुछ नहीं होता था। तो ये सब you know विदेशियों का चक्कर है कि हमें हमारे जो जड़ है जड़ है उनसे हमें बहुत ज़्यादा दूर कर देना। तो घी क्या करता है, हमारे बॉडी में ना गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है और जो बैड कोलेस्ट्रॉल है उसको ये घटाता है। कोलेस्ट्रॉल का भी लेवल हमारे बॉडी में रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल कोलेस्ट्रॉल को निकाल कर फेंक ही दो, ऑपरेशन करके निकाल दो, ऐसा नहीं होता है। तो उसका भी ये जो बैलेंस है ना, तो ये घी जाकर उस बैलेंस को मेंटेन रखता है। ऐसा नहीं करना है, घी को हमेशा you know कच्ची फॉर्म में इंटेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे घी मार्केट से आया तो उसको हमें उसी तरीके से इंटेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप नस्से की मदद से अपने नाक में ले सकते हो। तो मैंने ना सोचा, अभी अभी मैंने सोचा कि अगर घी को हम किस तरीके से सेवन करें, इसके ऊपर मैं बात करने गई तो एक पंद्रह बीस मिनट का एपिसोड अलग ही बन जाएगा। तो मैंने सोचा है कि इसके ऊपर मैं you know आपको अलग से एक एपिसोड दूंगी, अगर आप चाहते हो तो, कि किस तरीके से कौन से प्रॉब्लम के लिए आप घी को किस तरीके से सेवन कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं हार्ट प्रॉब्लम के लिए। ये भी एक पश्चिमी देशों ने हमारे ऊपर वो जो बम फेंका है कि घी खाओगे तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो क्या होता है, अगर आप आयुर्वेद की मानो तो देसी घी को अगर हम सही ढंग से सेवन करते हैं तो ये हमारे हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, हाँ अगर आप गलत तरीके से खाओगे तो वो तो नुकसान करेगा ही, पर अगर आप सही ढंग से घी को खाते हो तो ये आपके हार्ट हेल्थ को बहुत ज़्यादा ना स्ट्रॉन्ग बनाता है, बहुत ज़्यादा मजबूत बनाता है। इसके साथ साथ घी हमारी इम्यून सिस्टम को भी you know बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने में मदद करता है। तो गाइस जो नेक्स्ट पॉइंट है कि ghee is rich in antioxidant और ये हमारे डाइजेशन सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो जिनको भी ना आपको लग रहा है कि हमें बहुत ज़्यादा हमारी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट की कमी हो रही है, हमारी इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा गिरता जा रहा है, तो वो सारे लोग भी ना आप घी का सेवन कर सकते हो सही सही ढंग से। तो ये आपके ना अंदर जाके आपके जो हाजमे की शक्ति है उसको भी ठीक करता है, आपके जो इम्यून शक्ति है उसको भी ठीक करता है और आपका एक टोटल आपके बॉडी को ये सही ढंग से एक बैलेंस मोड पर रख सकता है।
अगर घी के बारे में बात हो रही है और आयुर्वेद के बारे में बात हो रही है तो एक बात मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगी कि आयुर्वेद के हिसाब से जितना पुराना घी होगा उतना ज़्यादा बेनिफिशियल होगा ये। तो बाय द वे आज के दिन में तो ऐसा नहीं होता, सब कुछ you know instant लाया जाता है, इंस्टेंट खाया जाता है। पर आयुर्वेद की अगर मानो तो अगर कोई घी आप you know जैसे आज अगर आपने एक घी रख लिया अपने घर में और 10 साल बाद अगर उस घी को आप निकालते हो उसकी गुणवत्ता और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। ये बिल्कुल आयुर्वेद में लिखा गया है। और एक और भी you know एक और सिद्धांत है कि अगर कोई घी सौ साल पुराना हो तो वो तो एक महा औषधि बन जाता है, और अगर कोई घी you know सौ साल से भी ज़्यादा पुराना हो यानी कि हंड्रेड प्लस ईयर्स हो तो वो उससे भी ज़्यादा एक महा औषधि बन जाता है। तो आयुर्वेद में इस तरीके के घी को कहा जाता है पुराना घृतम। तो ये एक संस्कृत शब्द है। तो इस तरीके के घी को ना आप एक मिराकुलस प्रोडक्ट समझ सकते हो। पहले के ज़माने में बुज़ुर्ग अपने you know अपने आने वाले पुश्तों के लिए ना घी जमा करके रखते थे कि कभी जाकर अगर किसी को ज़रूरत पड़ जाए, कभी जाकर अगर किसी को ऐसे you know असाध्य बीमारी हो जाए तो वो उन सारे चीज़ों से भी इन सारे चीज़ों को क्योर करते हैं। तो गाइस अभी अभी मैंने जिस तरीके की पुराण घृतम के बारे में बात किया है तो आयुर्वेद की मानो तो इस तरीके से, इस तरीके की जो घी होती है अगर आपको मिल सके तो जिनके भी शरीर में you know बहुत ज़्यादा एक्जिमा होता है, बहुत ज़्यादा सोराइसिस होता है, एक्जिमा तो फिर भी सोराइसिस से कम ही है, सोराइसिस बहुत ज़्यादा भयंकर होता है। तो इस तरीके की पुराना घृतम अगर आपको मिल जाता है तो उसकी सिर्फ मसाज करने से ही ना अगर आपको बहुत पुरानी एक्जिमा है, बहुत पुराना सोराइसिस है, वो सारा you know ठीक हो सकता है। तो आप समझ ही सकते हो कि इतना ज़्यादा पुराना अगर घी होता है तो उसके अंदर कितने सारे you know beneficial powers आ जाती होंगी कि वो you know सिर्फ मसाज करने से ही सोराइसिस जैसे बीमारी को भी ठीक कर सकता है। घी के बारे में बात हो रही है तो मैं थोड़ी ना दो पॉइंट में आपको सावधानियों वाली बता रही हूँ कि एक तो है कि घी को खाने के बाद कभी भी आपको पानी नहीं पीना चाहिए। एक और कॉम्बिनेशन है जो कि मेरा सेकंड पॉइंट है कि आप दही के साथ घी कभी नहीं लेना। ऐसा कोई भी कॉम्बिनेशन वाला खाना नहीं तो आप खाना, नहीं तो घर में पकाना जिसके अंदर दही और घी इकट्ठे पड़ता हो। तो गाइस घी से मिलने वाले लाभ में जो नेक्स्ट पॉइंट मैं आपको बताने वाली हूँ वो है कि घी हमारे कफ दोष को, यानी कि जो कफ रोग होता है, जो भी सारे कफ के अंदर you know जो बीमारी आती है, यानी कि लोगों को ठंड लग जाती है, नज़ला हो जाता है, ज़ुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है, उनको you know बच्चे बच्चों को होता है कि सीने में लगता है कि कुछ जमा हुआ होता है, वो बोल भी नहीं पाते, तो आप उसके लिए ना घी की मालिश कर सकते हो, अपने you know चेस्ट पे मालिश कर सकते हो, इससे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। और जिनको भी you know कफ रोग की जो बीमारी है, अगर आप नाक में नस्से लो घी के, दो दो बूंद इस नाक में, दो दो बूंद इस नाक में, थोड़े से आपने ना you know आँखों को ऊपर करके, मतलब मैं किस तरीके से बता रही हूँ, ऐसे अगर आप लेट जाओ और किसी को अगर बताओ कि मेरे दो दो नाक में you know दो बूंद दो बूंद करके अगर आप थोड़े घी डाल सको, या अगर आपके पास कोई भी नहीं है तो आप ड्रॉपर के मदद से, मैं करती हूँ जो, मैं ड्रॉपर के मदद से ड्रॉपर में पहले भर लेती हूँ, फिर लेट के मैं दो दो बूंद इस नाक में, दो बूंद इस नाक में डाल के थोड़ी देर रहो, वो आप थोड़ी देर में देखोगे ना आपके गले से ऐसे उतर के उतर के वो निकल रहा है, यानी कि नीचे की तरफ आ रहा है, फिर आपका काम हो गया। थोड़ी देर पाँच दस मिनट लेटे रहो, थोड़ा सा थोड़ा सा आपको आराम भी मिल जाएगा।
नशे से कितने सारी बीमारियां ठीक हो सकती है आपको मतलब कोई भी अंदाज़ा नहीं। तो नशे से आपको और क्या बेनिफिट्स मिल सकता है? अगर आप घी का नशे लेते हो, जिनको भी माइग्रेन है, माइग्रेन का पेन मुझे है तो मुझे पता है कि बिल्कुल लगता है कि सब तोड़ तोड़ ताड़ डालो, मतलब कुछ ना रखो आसपास, इतना खतरनाक दर्द होता है। तो जिनको भी माइग्रेन की प्रॉब्लम है आप नस्से ले सकते हो घी का। इसके साथ साथ जिनको भी ना बहुत ज़्यादा स्नोरिंग की प्रॉब्लम है, मतलब जिनको है उनको तो पता नहीं लगता, पर बाकी लो, लोगों की नींद हराम हो जाती है। तो जिनको भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम प्रॉब्लम है, यानी कि आ, वो क्या कहते हैं हिंदी में खराटे लेना, मेरा bengali वर्ड आ रहा था, bengali में जिसको नाक डाका कहते हैं, आ, तो इसकी जिसको प्रॉब्लम है ना, तो रात को सोते वक्त आप एक एक बूंद दोनों नाक में नस्से ले सकते हो घी का। इससे भी काफ़ी आपको एक गहरी नींद भी मिलेगी और दूसरों को भी गहरी नींद लेने का एक you know ज़रिया मिलेगा, क्योंकि आपका ये जो स्नोरिंग का प्रॉब्लम है, अगर आप नस्से लेते हो घी का तो ये एक हफ्ते के अंदर क्योर हो सकता है। तो जो भी आप लोग बहुत ज़्यादा वेट लॉस करने की सोच रहे हो तो आप भी घी का सेवन कर सकते हो, ये बिल्कुल भी आपको you know आपके वेट को बढ़ाएगा नहीं। और जिनको भी लगता है कि हम तो ऑलरेडी बहुत पतले हैं तो फिर हम क्या करें, हम घी खाएं तो और ज़्यादा पतले हो जाएंगे, नहीं। इसी के लिए मैंने बोला कि घी को पता है कि किस तरीके से हमारे हाइट के हिसाब से, हमारे उम्र के हिसाब से हमारे बॉडी वेट को कंट्रोल करना है। तो जो भी पतले लोग भी हैं, जो भी you know थोड़े मोटे लोग भी हैं, मैं बॉडी शेमिंग नहीं कर रही हूँ, बस जो फैक्ट है वो बता रही हूँ। तो पतले हो मोटे हो कोई भी आप घी का सेवन कर सकते हो, घी आपके बॉडी को एक सही लेवल के वेट में आके रोक देगा। और तो जो नेक्स्ट पॉइंट है गाइस, घी हमारे you know skin problem के लिए भी बहुत ज़्यादा उपयोगी है। घी से ना काफ़ी सारे फेस पैक बनते हैं, मैंने काफ़ी बार लगाया है, बहुत ज़्यादा ग्लोइंग इफेक्ट आता है। तो अगर आप बोलोगे तो इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो ला दूंगी ताकि आप समझ पाओ कि किस तरीके से आपको you know घी का फेस पैक बनाना है। तो गाइज़ ये सारे थे घी के वो अनमोल you know हज़ारों हज़ारों फ़ायदे, और भी काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, पर मेरा मैं बार बार you know time line पर देख रही थी कि काफ़ी ज़्यादा वक्त हो चुका है, मैं पता नहीं इसको कितना काट पाऊँगी, काटना तो नहीं चाहिए, सारे बात इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज के एपिसोड यहीं ख़त्म करते हैं। आप नेक्स्ट किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, कुछ पूछना है, सारी चीज़ों के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर एपिसोड अभी तक आप देख रहे हो तो इस वीडियो को आप एक लाइक कर सकते हो, क्योंकि I guess अगर अभी तक आप देख रहे हो तो आपको थोड़ा सा तो पसंद आ गया होगा। तो अगर आप आगे भी इस तरीके की वीडियो और देखना चाहते हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके रख सकते हो, बेल बटन को हिट करके ऑल बटन पे you know click करके रख सकते हो, ताकि जब जब मैं एपिसोड डालूँ आपके पास एक नोटिफिकेशन चला जाए और आप उसको सबसे पहले देख सको। गाइज मेरा एक सेकंड चैनल है bengali में, उसको मैंने अभी अभी स्टार्ट किया है, तो बिल्कुल भी सब्सक्राइबर नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल भी व्यू नहीं है। तो अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो आप मेरे you know bengali channel को भी SUBSCRIBE करके रख सकते हो। उधर भी सारे you know skin care, health care, D I Y hack, सारी चीज़ें अभी जाने लगी हैं और मैं काफ़ी ज़्यादा उसमें ब्लॉग भी अपलोड करती हूँ, तो वो सब भी आप देख पाओगे। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नए एपिसोड में। Take care and bye bye.